दूमधाम से मनाई गई Queen Victoria Girls School में खीसट जैनती इस अफसर पर स्कूल की छात्राओं ने सुन्दर सांस्कृतिक प्रस्तूतियां पेश की और Nativity Play के माध्यम से प्रभू मसी के जन्म के उद्देशे और उनके संदेशों को लोगों के समक्ष रखा 25 दिसंबर को देश के साथ विश्वर में प्रभू मसी का जन्म धूमधाम से मनाया जाएगा क्रिश्टन समाच के इस खास परव को लेकर शेहर में भी उत्साथ दिखने को मिल रहा है शेहर के मिशनरी स्कूल में क्रिस्ट जहनती कारिकरम आयुजित किये जा रहे है क्वीन विक्टोरिया एंगलिश स्कूल में क्रिस्ट जहनती कारिकरम का आयुजित किया गया इस अफसर पर मुख्यत्री के रूप में आज विशप डॉक्टर पीपी हाबल शीमती मैसी हाबिल, स्कूल की प्रिंसिपल जैट डैनियल, सैंट पॉल चर्ट स्कूल के प्रिंसिपल विवेक डैनियल और स्कूल के मैनेजर साइट अन्य प्रमुखलोग कारिक्रम में उपसे तहे कारिक्रम की शुरुवात प्रकाश रुपी इश्वर की जोती को जला कर हुई उसके बाद स्कूल की छात्रों ने पेर डांस पेश किया और इश्वर को याद करते हुए सभी के कल्यान की कामना की गई उसके बाद छात्रों ने कैरल सिंगीं के माध्यम से प्रभु को याद किया और सभी के जीवन में खुशहाली, प्रेम और कल्यान की, प्रातना की, बच्चों ने बहुत ही सुन्दर धंग से कैरल सिंगीं को सभी के समक्ष पेश किया कैरल सिंगिंग के साथ स्कूली बच्चों ने नेटिविटी प्ले के माध्यम से प्रभु मसी के जीवन को बड़े ही सुन्दा धंग से मंच पर पेश किया, साथ ही ईश्वर के पुत्र के रूप में प्रभु मसी के आगवन के उद्देशों का महतु भी बताया, उनके द्व पेशों पस चलने के लिए प्रोट साहित किया प्रभु में आपको दना चाहरे हैं, जी प्रभी बताया, साथ में प्रभु मसी के प्रोग्राम को सेंटा क्लॉस के बिना पूरा नहीं माना जानता, इस अफसर पर सेंटा क्लॉस ने भी आकर जिंगल बैल जिंगल बैल गाकर माहौल को खुशनमा बनाया और सभी को क्रिस् तालिया बजाने पर मजबूर कर दिया, कारिकरम की जानकारी देते हुए स्कूल की प्रिंसिपल का कहना था कि बच्चे इस दिन के लिए काफी दिन से तयारी कर रहे थे और यह कारिकरम उनके स्कूल के लिए काफी खास होता है, इस कारिकरम के माध्यम से प्रभु मसी के सं क्रसमस के उपलश में किया गया है यह इसमें खास उद्देश जो है कि पिरमेश्वर इस दुनिया में पाप को मिटानी कि लिए आये और उन्हें का कि सारे जाती आना सब एक समान है हमें किसी किसा दाब और नफरत नहीं करनी चाहिए मिल के रहना आई रित कारिकरम में बड़ी संख्या में लोग उपसित रहे, बच्चों ने भी पूरे उत्सा के साथ क्रस्मस के इस कारिकरम को सेलिबरेट किया और सभी को क्रस्मस की शुब कामनाई देते हुए प्रेम और सदभाव के साथ रहने के लिए प्रेरित किया